हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो आउर चैनल आल इन वन बाई टाइकोन आप सभी की प्रिप्रेशन बहुत आच्छे से चल रही है प्रिप्रेशन को और अच्छा बनाने के लिए चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं नए चाप्टर के साथ फिजोलोजी के यूनिट के पहले चाप्टर डाइजेशन आपस और से लेकिन सबसे यूजपूल इंपोर्टन और फिजोलोजी के यूनिट के बाकी सभी चाप्टर उसको लिंक होगा अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजे नोटिपिकिशन अल कीजे तो लेट स्टाइज गाइज सिक्स्टेंद चैनल आपस और सबसे पहले आपको एदिमाग में जो सवाल आता है वह है अरे भाई चाप्टर का वेटेज क्या है तो चलिए हम देखते हैं चाप्टर का वेटेज क्या है चाप्टर से आप 4-8 मांक विश्चन कर सकते उसके बाद में जो आपको मन में सवाल आता है वह इस चाप्टर से क्वेश्चन का ट्रेंड कैसा है चाप्टर का ट्रेंड क्वेश्चन का ट्रेंड देखे प्रिवेश्चन के साब से तो मोड़े टाइप की मोड़े टाइप की क्वेश्चन सा आप इस चाप्टर स expect कर सकते हैं, क्वेशिन ड्रेंट के बाद में, आपके में में जो वाल आता है, कि क्वेश्चेन का टाइप केस है, मतलब किस प्रकार की क्वेश्चेन हम इस चाप्टर से एक्सपट कर सकते, तो देखिए, इस चाप्टर से आप fact-based questions, diagram-based questions और application-based questions एक्सपेट कर सकते अभी इसका मतलब कहें चैश्ट बेस्ट करता है इसे क्वेशन याद रहकिए इसक्वेशन को आपको गलत नहीं करना है कोजी भी हो जाए टेस्ट में या किसी भी एक्समें मसलान नहीं होना चाहिए यह आपको रट करता है लाइं自 gider करना चाहिए हैं फिर से रिड करना है अदॉसरी बात डायग्रम को पढ़ना पड़ता है, सिर्फ देखकर चोड़ना डायग्राम को अच्छे जरीड करना चाहिए वह भी मतलब में आपको एक वीडियो बना कर सभी चाप्टर के डायग्राम का question कुन-कुन से आ सकते उसमें क्याटर की question बन सकते वह सभी आपको डायग्राम-based question का एक बनाकर हर एक chapter का में उसके अपलोड करदूंगा उसके बाद में इस chapter को जो moderate level के question बोल रहा था में जो इस chapter को difficult बनाता ही वो application based question मतलब इस chapter को इस chapter से link करके question पूचा जाता है कई बार 2 chapter से कई बार 3 chapter से कीा और यही जो पॉइंट है ना इस चप्टर को डिकेल्ट कर देती है उसके बार टैप सबसे इंप्सर्वर्टन जो है वह इस चप्टर से आप आप out of anxiety question expect कर सकते हां बिल्कुल सही out of anxiety कुछी चुनिंद चप्टर से जिससे आप out of anxiety question expect कर सकते हैं उन में से एक चप्टर है आगे चलकर में और कौन कौन से चाप्टर है वो आगे आगे बता दूंगा उसके लिए एक सेपरेट सीरीज भी बनाऊंगा में वीडियोस की वह एक एक्जाम की एक दो मैने एक दो मन्त पहले बना दूंगा क्योंकि आपको अच्छे से रिवाइद करने में याद रखने में असानी होगी और उसी पॉइंट से उसी लगातार क्वेशन आते और उसके बाद के प्रिविएस इर क्वेशन रखेंगे जो आउट आप इंसे इक वेशन से ना वह मूसली प्रिविएस यह क्वेशन के जो पॉइंट पर मतलब बेस्ट होते मुला अगर वह आप पॉइंट या topic read करते तो उससे ही out of and set equation आता है तो इसलिए इस chapter से आप याद रखे out of and set equation अगर आता है तो आप मतलब surprise नहीं हो ना आपको expect करना है इस chapter out of and set equation प्रिवेसर क्वेस्टन इंपोर्टन है और application-based और दाइग्राम-based question पर focus करना है यह जो fact-based question है यह तो सभी को आता है इसके लिए कोई problem नहीं लेकिन जो डाइग्राम-based application-based question है इस पर हमें focus करना है और इसी को आच्छा बनाए यही differentiate करता है आप में और बाकी students में तो इस लिए इस से इस पर focus कीजिए और आगे देखते हैं तो चलिए actual topic के सार्ट करते हैं यहां तक तो topic का introduction का part था लेकिन आप actual topic से जसे question आते हैं वह देखते हैं वैसे तो इस chapter से बहुत सारे topic है जहां से question frame कर सकते है question आते हैं उनी topic में से सबसे important जो topic है जिससे हर साल लगातार question आता है और वह topic है Dentation, Dentation में तीन प्रकर होते हैं इसमें आप में भी आप pronunciation कुछ आलग कर सकते हैं इसका मैं ठीको डॉंट Dentation प्रनॉस करता हूं अगर एक्चुल यहन से लाइन टू लाइन डेफिनिशन देखे तो ठीको डॉंट Dentation मतलब हमारा जो treat होता है वह जो job होन है उसके job होन में फिक्स रहता है इस टाइप को attachment के लिए ठीको डॉंट Dentation बोलते हैं यह भी important है आपको पूचा जाता है ठीको डॉंट इस टाइप के टीट यह तो आप सभी को पाता है दो टाइप के टीट होते है एक जो हता है मिल्क टीट और दूसरा जो हता है वह पर्मनेंट टीट इस टाइप को डॉंट और तीसरा जो टाइप है वह टेरेडॉर्ट डेंटेशन इस हेटेरडाण मतलब आपको इस वर्ट से ही मतलब अजयता है हेटरों अलग टाइब के इस इसमें चार टाइप की खोते हैं एक जो है इनसीश्र दुसरा कैनाइन्स तिसरा प्री मोलर्स और आगे Alrighty जो होते हैं जो मतलब इंसी सर क्याना आफरी मॉलर्स मॉलर्स यह जो है न यह वनर रूट टू रू रूट टू रूट त्री रूट शाहिद आपको समझ में ने हैं लेकिन मैं आपको ब्लुट रहा था कि डाइगराम अच्छे से रीड करना पड़ता है उसके उसको सिर्फ देखने से नहीं चलता यह आपको देख से आगर आप यह दिख कर इग्णोर करते हैं लेकिन अगर आप अच्छे से उसे रिड करें तो आपको पता चलता है कि इंसी सर जो है ना मतलब डाइग्राम में जो दिखा है उसमें एक रूट है क्याना इनमें भी एक रूट है प्री मोलारास में दो रूट है और मोलारास में तीन रूट है मुझे भी पहले यह नहीं पता था कि मतलब एसा क्येशन फ्रेम हो सकता है लेकिन जब मैंने एक्जाम में क्वेशन देखा तो मतलब मुझे लगा पहले तो लगा यह आउट आप इंसाइड ही द यह याद रखें इंसिसर में यह वन रूट होता है कैनन में वन रूट प्री मोलारास में दो रूट और मोलारास में सीधा रूट पूचा जाता है प्री मोलारास में कितने रूट होता है ऑप्शन में 1,2,3,4 दिया जाता है और वहाँ पर बहुत कंफिजन होता है तो यही याद रखें, उसके बाद में, डेंटेशन पर सीधा fact-based question आते, मतला आपको पूच जाएगा, चाहिल में कितने number of teeth present है, तो आपको सीधा याद रखना है, चाहिल में 20 number of teeth, में 28 नमबर अप्टिर्स अडल्ट में 32 नमबर अप्टिर्स यह जो 2028 32 32 है यह जो को नीट और जे सीटी के लिए इंपॉर्टन है यह आपको याद रखना है 2028 32 फॉर चाहिल्ड अडल्ट रिस्पेक्टिवली तो मोड प्रेजेंटेशन है यह जो इस वीडियो में आपको यह जो आपको याद रखना है और यह जो आपको सिदा याद रखना है और इस याद रखना है तो यह तखी इस वीडियो में आपको और फ्रेम हो सकते से आते वह बता दिया को एक्ट अर यह पॉइंट से इस चाप्टर कfelt निल्ट बा यह जाता यह बाकी चाप्टर कोANA हीले क्याद सब्सक्राइन नहीं होना चाहिए, हर एक्वेशन आपको आना चाहिए